जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Bharat ने France को letter of request total 26 Rafale marine fighter jets को खरीदने के लिए दे दिया है। तो चलिए जानते हैं कि ये Letter of Request होता क्या है और भारतीय नौसेना अपनी ताकत Rafale Marine fighter jet के साथ कैसे और भी एडवांस कर पाएगी। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। हम जानते हैं कि हमारे Indian Navy को अभी सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट मरीन फाइटर एयरक्राफ्ट की है और भारत के प्रधानमंत्री हाल ही में जुलाई में बेस्टाइल डे परेड में France गए हुए थे, जहां पर दोनों देशों के बीच में government-to-government deal Rafale marine fighter jet को खरीदने के लिए हुई थी और भारत ने टोटल 26 फाइटर जेट को खरीदने का अनुमोदन France को दिया था। France ने इसको एक्सेप्ट भी किया और अब भारत के द्वारा Letter of Request आपका दे दिया गया है। अभी कुछ दिन पहले ही दिया गया है। France उस पर रिस्पॉन्ड करेगा कि किस प्रकार से हम इस डील को आगे ले जा पाएंगे। आपको याद हो इसी साल भार, भारत ने France और अमेरिका को बुलाया था, जिससे कि भारत अमेरिका का एफ एटीन और France का Rafale M मरीन जो एयरक्राफ्ट है उसमें डिस्टिंग्विश कर पाए। एक महीने तक भारत ने उसके ट्रायल्स लिए और फिर लास्ट में हमने डिसाइड किया कि हम France के डसॉल्ट एविएशन के राफेल मरीन एयरक्राफ्ट के साथ जाएंगे और Indian Navy की जो रिक्वायरमेंट है उसको हम इसके साथ फुलफिल करेंगे। अब बात आती है एल ओ आर की, यानी कि आपका Letter of Request की। ओके, तो Letter of Request एक प्रकार का टेंडर डॉक्यूमेंट होता है in which the Indian government has specified all the requirements and capabilities जो भी राफेल जेट्स में आपके चाहिए। यानी कि मान लीजिए हमको कुछ चाहिए, जैसे हम लेते हैं कि राफेल फाइटर जेट चाहिए, तो उसमें हमको क्या क्या स्पेसिफिकेशंस चाहिए, तो Indian Navy पूरी एक चेकलिस्ट बनाकर उनको देती है। जब वो कह देते हैं कि हाँ हम ये सभी चीजें इस एयरक्राफ्ट में प्रोवाइड कर सकते हैं जिसकी प्राइसिंग ये आएगी, तो दोनों देशों के बीच में सहमति होकर इस प्रोसीजर को और भी आगे बढ़ाया जाता है। तो इसी को हम कहते हैं Letter of Request कहा जाता है। जो भी चीजें होती हैं, सभी जितने भी आपके प्रोसीजर रहते हैं वो डॉक्यूमेंट बेस्ड रहते हैं और उसी के आधार पर हमको चलाना भी चाहिए। भारत के पास अभी दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं। एक का नाम आईएनएस विक्रमादित्य है जिसको भारत ने रसिया से लिया था, और भारत का इंडिजीनियस खुद का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर जिसका नाम आपका आईएनएस विक्रांत है। तो आईएनएस विक्रांत में अभी हमको फाइटर जेट्स चाहिए, तो फाइटर जेट कौन से हम लगाएंगे? आइन, आपके राफेल मरीन जेट्स को लगाएंगे। आप हमारे ब्लॉग चैनल पर जाकर ये देख सकते हो कि आ, हमने राफेल एयरफोर्स का और राफेल मरीन एयरक्राफ्ट का आपका कंपैरिजन भी किया है। अभी मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। तो Indian Navy भारत सरकार के साथ मिलकर फास्ट ट्रैक मोड पर जो है ये इंश्योर करना चाहती है कि ये एक्विजिशन जो कॉन्ट्रैक्ट है वो जल्द से जल्द आपका ऑपरेट कर पाए, जिससे कि हम इंडियन ओशन रीजन में एक बढ़त आपकी बना सकें, क्योंकि इंडियन ओशन काफी वास्ट है और हमको इस टाइप की एयरक्राफ्ट जरूर चाहिए।
दोनों में अगर हम डिफरेंस देखें तो देखिए, पहला राफेल मरीन का जो फीचर्स है, एम का मतलब होता है मरीन यानी कि समुद्र का। ओके, तो पहला फीचर इसका कह रहा है कि a reinforced undercarriage to cope up with status of landing on a carrier deck, a tail hook for arresting landings. देखिए जब ये लैंड होता है ना तो एक प्रकार की रस्सी लगी रहती है जो उसको आपकी वो रोकती है। A jump strut nose wheel, nose wheel which only extend during short take off including catapult launches. अगर आप किसी एयरक्राफ्ट कैरियर को देखोगे तो उसमें एकदम शॉर्ट टेक ऑफ रहता है, यानी कि प्लेन को टेक ऑफ और लैंड करने के लिए कम ही दूरी मिलती है। लेकिन वही एयरफोर्स में अगर आप देखोगे तो उनके लिए तो पूरी हवाई पट्टी रहती है, तो इसलिए ये स्पेसिफिकेशन सिर्फ राफेल मरीन एयरक्राफ्ट में है। दूसरा आपका है a built in ladder for accessing the cockpit from the carrier deck, a carrier based microwave landing system, microwave landing system इसमें लगाया गया है, a new fifth tip telemeter system for syncing the inertial navigation system to the external equipment. इसके अलावा अदर डिफरेंस इंक्लूड्स करते हैं तो Rafale M is slightly heavier than the Rafale due to additional weight of the modifications. तो मॉडिफिकेशन इसमें काफी की गई तो थोड़ा सा इसका वेट जो है भारी हो गया है। The different radar system Thales R B E two M is optimise for maritime operation. अगर आप लैंड वॉरफेयर देखो या फिर मैरीटाइम वॉरफेयर देखो, दोनों ही डिफरेंट होती हैं, तो इसीलिए जो सेंसर्स हैं, जो रडार्स हैं, वो काफ़ी अलग अलग हैं, तो ये भी आपका इसमें जो है डिफ्रेंशिएट हो जाता है। Different electronic warfare suite the Thales Spectra which is also optimise for maritime operation, और anti ship missile, anti to surface missile, इन सभी से आपका ये लैस है। तो हम कह सकते हैं कि carrier based microwave landing system के साथ ये काफ़ी बेहतरीन डायरेक्ट एक्सेस कॉकपिट को कैरियर डेक में आपका प्रोवाइड करेगा। ये आपका इसके जो विंग्स हैं फोल्डेड हो सकते हैं, अपग्रेडेड वर्जन आपका है ना, एयरफोर्स वर्जन से ये काफ़ी अपग्रेडेड है और अभी नया बन रहा है तो इसमें तो काफ़ी अपग्रेडेशन लगेगी जिससे कि हम बेहतर तरीके से इसको आगे ले जा पाएंगे। आप सभी डिफेंस स्टूडेंट SSBCrackExams के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर करें। वॉर एट टेन कोड का यूज करें जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिले।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।